हाई सुडेंट्स हावर यू चलिया आईए भैं फिर आप लोगे लिए पर्मुटेशन पर्पिज्ट कुछ सम लेका आया हूं जो आपके एक्जाम के पॉएंट अब यू से बहुत इंपोर्टन है तो ये बच्चों बिना समय गवाए सवाल करते हैं एक बात और मेरे चैनल बिजय सर्देवहर को जादा से जादा दोस्तों में सेर किजिए इसे लाइक किजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर किजिए और बेला करे को दबाद जिए ताकि जैसे ही मैं इस तरह का वीडियो डालूं आप तक इन्फर्मेशन पहुंच जाए ताई रच्च्व सिखते हैं पर्मोटेशन का एक इंपोर्टेंट सवाग कुशन रच्च्व In how many ways In how many ways मने कितने तरीकों से Six men छे पुरूस And five women पांच आवरत Can be seated at a round table छे पुरूस और पांच आवरत एक round table में कितने तरीका से बठाया जा सकता है If अब यहां कुछ condition दिया गया है क्या condition है बच्चों There is no restriction There is no restriction मने बैठने पर कोई परतिबंद नहीं हो कहीं भी कोई बैठ सकता है मने कोई परतिबंद नहीं हो वही करा there is no restriction दोना बच्चों All the five women sit together और क्या दिया गया है पहला कोसम में करा था कहीं भी कोई बैठ सकता है कोई रिस्टिक्शन नहीं है दूसरे में परतिबंद निया गया है कि पांचो लेडिस जो है और जो है साथ में बठना है उन्हें साथ में बठाना है और थाड़े बच्चों All the five women do not sit together तिसरा में कहा रहा है कि all the five women वन्हें पांचो और अरत एक साथ ना बैठे क्यों नहीं बठे पता है ना नहीं बोलेंगे समझने वाला समझ जाता है आए बच्चों लिखते हैं तो बच्चों कैसे माते हैं There is no restriction तो बच्चों जब रिखा रहे There is no restriction तो वहाँ पर हमको कैसे करें वह दिए Man कितना है बच्चों M-E-N Single ego रहता तब होता है M-A-N क्योंकि एक से ज्यादा है M-E-N Man का पुल्रा होता है Man कितना बच्चों अच्चों है Omen W-O-M-E-N सेम Omen के लिए भी इस है यहाँ पर पुल्रा होगे बच्चों अब हमें क्या करना बच्चों Total कितना होगे लिखे तो Total person कितना होगे 6 plus 5 आने की एक ज्यादा कितना होगे बच्चों एक ज्यादा होगे ठीकर न तो जब कोई restriction नहीं हो If There is No restriction जब कोई प्रतिबंध नहीं होगे तो वहाँ पर हम क्या कहेंगे Round table में के चारवर मेठाना है तो फार्मुला वह बच्चों factorial n-1 क्या बच्चों factorial n-1 तो factorial n-1 n कितना बच्चों आपका एक 11-1 याने की factorial 10 तरीके से हम इसे Round table के चारवर बठा सकते है factorial 10 तरीका से आपका मन करें तो factorial 10 को तुर लेजिए 10 गुना 9 गुना 8 गुना गुना करते करते वहांता चाहिए और गुना करके एंसलिक देजिए चुकी इससे गुना करके से बहुत लंबाश चोड़ा आएगा आपके factorial 10 ही आप छोड़ दिएगा तो कि आपका प्सन में factorial 10 ही लिखा रहेगा ठीक बच्चों चलिए रखते हैं कोसल नमबर टू क्या कह रहा है कोसल नमबर टू में क्या कह रहा बच्चों आल दा फाइव वामेन सीट टूगेदर जब पांचों लेडिस जो है टूगेदर बढ़ जाए जब इस तरह का कंडिशन दिया रहा बच्चों इसे याद रखेगा यह फेकर टूइल दस को याद रखेगा एसे कांड में लाएगे ठीक रख्चों जब टूगेदर रहे तो यह था ठीक है या रखेगा आप देखिए इसे याद रखेगा और बच्चों ऑफ-फथाइव में सीट टूगेदर सिफ टो गेदर जैसे यह रावन प्रेवें ता रचो हो तो मैं थाच्छा है वह एक दू तीन चार पाँच छे यह आपका एम करते हैं मतर्फा समझ एगर मैं है आपकर आप all the five omen shift होगे दो बने एक तीन हमारे कहीं बठाते चली है यहीं बठाते हैं यहीं पर आपका omen है एक, दू, तीन, चार, पांच, पांच चो ओमे न है तो तो देखिए ज़र इस तरह का सवाल आ जाए तो इससे हम एक मान लेते हैं, उसमें एक मान लेते हैं, उसमें एक मान लिए हैं, तो वहाँ पर दखें क्या करेंगे हैं, में केट हो है, एक, दो, तीन, चार, पांच, तब यहाँ पर टोटल आपका कितना लोग माना जाएगा, टोटल परसन कितना माना जाएगा, पांच ठो, में, मैं इस टोगेदा बढ़ाए हैं पांचों को उसको एक मांद के हैं कितना बच्चों साथ हो गया इसलिए आपका इन सातों को बठाने का तरीका क्या होगा मैथार्ड्स मैथार्ड्स आप सिपिन क्या बच्चों सातों को बैठाने का तरीका क्या होगा बच्चों अब देखिए बच्चों एक तरीका एक ची और शुट गया यह ओमेर कितना है यह तो है पांचों लेकिन हम इस ओमेर को यहां लिया सकते हैं इस ओमेर को यहां ले आ सकते हैं या दुसरे वाला को पहले अस्ता मला सकते हैं पहले वाला को तिसरा में तिसरे वाला को दुसरा में चौथा वाला को तिसरा में चौथा वाला को पहला में किसी भी जगा बढ़ा सकते हैं मतलब इस जो पांच को लेडिक है इस पा पांच तरीका से बढ़ा सकते हैं अब लिखें बच्चों मेथाड्स मेथाड्स टू सीट ओमन अमन को बठाना तरे कितना होच़ों फैक्टोरियल हाइव हो गया ये जो था साथ को बठाना तरे कितना होच़ों फैक्टोरियल 7 हो गया अब एक साथ इसलिए total method, total method, methods मैं लचेक में का हुए आपका यह factorial 7 into factorial 5, factorial 7 into factorial 5, इसे आप दो नुमल का answer कहिएगा, ठीक है बच्चाओ, अब question number 3 में आई, क्या करना है all the five moments do not sit together यहां पर जब कोई पर्तिवान नहीं बठाना है दो नोट sit together तो खाली बच्चों क्या करना है आपकी नमर में do not sit together वहां बच्चों क्या करना है आपको जो था पहला नमर में there is no restriction उसका जो answer आया था उस answer में से all the five moments sit together तो तो खाली मान निकाल लेज़ेगा और घटाने के बाद जो आएगा वही बच्चों आपका answer होगा बच्चों इस मतार से आपने इस इंपोर्टेंट सालान को सीख लिया मुझे भी स्वास है कि आप लोगों ने enjoy किया हुआ तो बच्चों मेरे चैनल विजयो सर्द्योगर को जादा जादा सेयर करें सब्सक्राइब करें तिल देन गुडबाई बाबाई